बच्छों की प्रोब्लम आई है इस नुमेरिकल में पूछता है कि इतने मॉलिक्यूल का वोल्यूम कितना होगा इस टेंपरेचर और इस प्रेशर पर पहले तो 11 की जो फर्स्ट व्यूटर बच्छों उसके बारे में मैं बता दूँ कि इसमें बहुत सारे कंसेप्ट ऐसे हैं जो आप केमस्ट्री में आगे बढ़ते हैं वो सारे चीजे आपको आगे जब आप जैसे जैसे हमारा स्लेबल्स आगे बढ़ता जाएगा तब आपको बढ़ा है ऐसा आप फील करेंगे जैसे जैसे हम स्लेबस में आगे बढ़ेंगे पहले इस नुमेरिकल को देखते हैं यहां एक छोड़ी सी चीज आपको क्रैम करना होगा अगर हम इसे इन मॉलिकूल को STP पे लेके जाएं standard temperature और pressure कर दें तो इनका वोल्यूम कितना होगा इसके लिए आपको पता है एक मॉल का वोल्यूम एक मॉल का मतलब 6.022 इंटो 10 इस तो पावर 23 मॉलिकूल का वोल्यूम मॉलिकूल का वोल्यूम STP पे होता है 22.4 लीटर या एक लीटर में कितने सेंटीमेटर क्यूब 10 इस तो पावर 3 सेंटीमेटर क्यूब तो 22.4 लीटर को मैं 22.4 22,400 सेंटीमेटर क्यूब भी कह सकता हूँ एक मॉल का वोल्यूम इतने सेंटीमेटर क्यूब होगा एक मॉल का मतलब इतने मॉलिकूल का वोल्यूम इतना होगा एक molecules का volume कितना होगा STP बे 22 400 upon 6.022 into 10 is to power 23 इतना cm3 मेरे पास total molecule है 10 is to power 22 10 is to power 22 molecules का volume कितना होगा 22 400 upon 6.022 into 10 is to power 23 into 10 is to power 22 cm3 यह volume होगा इन molecules का अगर यह molecules STP बे हो standard temperature और pressure STP STP का मतलब temperature कितना 273 Kelvin SI कहता है system international system of unit कहता है कि temperature को Kelvin में calculate करो calculate Kelvin में बता हो तो हमने temperature को Kelvin 273 Kelvin pressure one atmospheric one atmospheric pressure 760 mm के बराबर भी होता है ओके तो यह सारी चीज़े जैसे 760 mm कहां से आया 273 कहां से आया ही राइट या जीज़ी बात है 270 कर देते डाइजो कर देते राइट एक जिरो डिगरी 372.1 cm क्यूबार रहा है ओके राइट अब छोगा साथ फॉर्मूला जो बाकि नुमेरिकल्स में भी आपकी हेल्प करेगा वो यहां यूज करना है P1 V1 by T1 is equal to P2 V2 by T2 पहले तो देखे बचो यह फॉर्मूला कहना क्या चाहता है बता क्या रहा है यह कहता है अगर आपके पास प्रेशर इतना है किसी गैस का एक डबबा है डबबे के अंदर गैस है और गैस इतना प्रेशर एग्जर्ट कर रही है वोल्यूम इतना है उस जो डबबे का वोल्यूम होगा वही उस गैस का वोल्यूम भी होगा गैस का वोल्यूम उतना होता है जितना उस जगह का जहां वो है अगर वो किसी डबबे में है तो जो डबबे का वोल्यूम वही गैस का वोल्यूम उस गैस का प्रेशर इतना है वोल्यूम इतना है और चेंज कर दिया. Suppose आपने टेंपरेचर चेंज कर दिया और उसे टीडू कर दिया. आपने वहाँ उस डब्बे का साइस थोड़ा सा बढ़ा दिया. मतलब V1 से चेंज करके V2 कर दिया. अब उसका प्रैशर भी बदल जाएगा. अब उसका प्रैशर होगा P2. मतलब जब आप इ फोर्मूला हमें ये बताता है ये भी हमें आगे जाकर बता लगेगा कि ये कहां से आया P1 by V1, sorry P1 into V1 by T1 is going to P2 V2 by T2 इस फोर्मूले का हम यूज करेंगे यहां देखें बचो ये मेरी इन मॉलिटूल्स का वोल्यूम है STP भी वो पूछता है कि वोल्यूम बताइए जब टेम्परेचर इतना और प्रेशर इतना हो मतलब ये वोल्यूम कितना होगा अगर मैं टेम्परेचर 200 तीहितर की बजायत 300 करता हूँ वोल्यूम कितना हो राइट अब इसका वोल्यूम कितना है प्रेशर अगर मैं 760 लेता हूं मतलब STP की बात कर रहा हूं 180 का मतलब 760 है मैं तेम्रेचर जीता है 200 तीहतर अगर मैं लेता हूं तब इन मॉनिजूल्स का वोल्यूम होता है 372.1 अगर मैं प्रेशर उतना ही रखूं 760 तो वोल्यूम कितना हो जाएगा अगर टेम्रेचर 200 तीहतर से 300 कर दो दुबार सुनो बचो यह वो वोल्यूम है जो इन मॉनिजूल्स का होता है STP पर STP का मतल्द इस टेंपरेचर और इस प्रेशर पर है नुमेरिकल में कहता है कि हमने प्रेशर को इतना ही रखा बढ़ टेंपरेचर को बदलके कुछ और कर सुनो जब हमने टेंपरेचर को बदला तो उससे उसका वोल्यूम भी बदthढ़ेगा उससे हम इस पॉर्मूले का य क्या थे राउट कर देंगे, V2 आ जाएगा, 372.1 by 273, 300 इस साइड आ गया, इंटू 300, ट्राइक बचो, इसे सोल करेंगे, आपका आंसर आएगा, आंसर मिलेगा 408, 408.something cm3, यह आंसर है, I hope आपको समझने आ आ यह होगा बचो, बचो, number of moles का formula होता है, weight upon molar mass, for example, जैसे, moon concept का जो वीडियो है, वहाँ आपने देखा भी है, जैसे, अगर मेरे पास carbon 1 mole है, 1 mole carbon है, तो इसका मतब मेरे पास 12 gram carbon है, मेरे पास 12 gram carbon है, इसका मतब मेरे पास 1 mole carbon है, ऐसे ही अगर में हम यह निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जाने की कोशिश कर रहे हैं, कि यह फुर्मुटा कहां से आ रहा है, स्पोज बचो हमारे पास 36 gram carbon है, और आपसे किसी ने पूछा, तो कितने mole carbon है आपके पास, अगर मेरे पास 36 gram carbon है, तो इसका मतलब मेरे पास 1.12 into 36 mole carbon है, 3, 3 mole carbon, यहाँ अगर आप ध्यान से देखें, तो जो weight आपके पास है, आपने उसे, उसके atomic mass से divide कर दिया, इससे आपके पास mole है, तो किसी भी जगे, अगर हमें यह निकालना है, कि उस substance के कितने mole present है, तो हमें उसके atomic mass या molecular mass से उसको divide कर देना है, जितना weight आपके पास है, उसको, उसके molecular mass या atomic mass से divide कर देना है, उससे आपको number of moles बता लग जाएंगे, जैसे, अगर मैं कहूं कि मेरे पास 196 gram sulfuric acid है, तो बताएं कितने mole sulfuric acid है, 196 gram sulfuric acid है, तो बताएं कितने mole sulfuric acid है, तो हम कैसे करेंगे इसे 196, पहले तो इसका molecular mass निकालते है, hydrogen का 1, 2 hydrogen है, plus sulfur 32, sulfur का atomic number 16, atomic mass 32 होता है, plus 1 ही है sulfur, इसलिए हमने इसे किसी से multiply नहीं किया, oxygen का atomic mass 16, हमारे पास 4 oxygen है, तो टोटल आजाएगा 98, 98 gram per mole b मैं कह सकता हूं, यह molecular mass या atomic mass की unit होती है, मतलब इतने gram एक mole के वराबर होता है, किसी भी substance था, जो atomic mass होता है, उतने gram अगर आप चीज़ ले लेते हैं, या molecular mass जितना होता है, उतने gram अगर चीज़ ले लेते हैं, तो आपके पास वो चीज़ एक mole है, अगर मैंने sulfuric acid का molar mass 98 निकाला और मैंने 98 gram sulfuric acid ले लिया, तो उसमें एक mole आएका हो, तो 98 gram का मतलब एक mole, तो मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ, कि इसकी unit होगी gram पर mole, यानि 98 gram एक mole के बरापर होगा, तो याद रखना बचो, atomic mass या molar mass की unit होती है gram पर mole, ओके, सुनिए तो, अब हमें number of moles निकालना है, sulfuric acid का, जो हमारे पास 196 gram है, तो number of moles का formula होता है, mass जितना मेरे पास है, मेरे पास 196 gram है, अपन 98, जो कि इसका molecular mass होता है, तो यहाँ से अगर 2, यानि 2 mole, sulfuric acid मेरे पास है, अगर 196 gram sulfuric acid की हम बात करें, तो, ओके, तो यह है बचो, देखे, तो अब मैंसे एक बच्चे ने यह problem कुछी है, उन्होंने कहा है कि एक question है, जिसमें 1.43 gram, oxygen demon, तो हमें बताना है बच्चो कि वहाँ oxygen के कितने molecules है, जब भी आपको molecules बताने हो, तो सबसे पहरे प्यारे बच्चो आप उनके mole निकाले, जैसे 1.43 gram of oxygen में कितने mole होंगे, पहले यह निकाले, नमबर ओ मोल्स का formula होता है, given mass यानि 1.43 upon molecular mass, oxygen का molecular mass 32, तो इतने mole oxygen हमारे पास है, बट उसने यह निए पुछा कितने mole oxygen है, उसने पुछा है कितने molecules हैं oxygen के, बागी हमें unit conversion आता है, 1 upon 1.43 upon 32 into, mole की value क्या होती है, 6.022 into 10 into power, एक mole में इतनी चीज़े आती है, तो mole की जगर में यह रख सकता हूँ, यानि मेरे पास इतने molecules हैं oxygen के, जब मेरे पास 1.43 gram of oxygen है, तो मेरे पास oxygen के इतने molecules होंगे प्यारी बच्चो, लो, ओपे तो यह हाँ के बास, तो यह थाँबका हूँ ए आतने हाँ लुखे लूण के पास, կह हाँ ओप नो, यह प pani मेरे पासども है आतने हाल को सुझे पास